Bmw कंपनी की कहानी, वर्ल्ड वॉर के हालात को अवसर में बदला, विमान इंजन से कार तक का ऐसा रहा सफर। जानी मानी ऑटोमोबाइल कंपनी bmw को लग्जरी कारें बनाने के लिए जाना जाता है, पर बहुत कम लोग जानते हैं कि इसकी शुरुआत कारों के नहीं बल्कि विमानों के इंजन बनाने के लिए हुई थी। इसका पूरा नाम है बावेरियन मोटर वर्क्स। इसकी स्थापना जर्मनी के French Joseph Popp, Karl Rapp और कैमिलो कास्तिग्लियोनी ने मिलकर की। आधिकारिक तौर पर इसकी नींव 1917 में पड़ी। Bmw की शुरुआत की कहानी इतनी सामान्य नहीं रही है। इसका कनेक्शन विश्व युद्ध से रहा है। दरअसल bmw का संस्थापक कार्ल रैप को कहा जाता है। 24 सितंबर 1882 को जर्मनी में जन्मे रैप पेशे से मैकेनिकल इंजीनियर रहे। उन्होंने अपनी एक कंपनी बनाई और नाम दिया रैप मोटर इन वर्के। इस कंपनी में सिर्फ विमानों और वाहनों के इंजन बनाए जाते थे। कारों से पहले खेतों के लिए पंप और ट्रैक्टर के इंजन बनाए। विश्व युद्ध के दौरान विमानों के इंजन की मांग में तेजी आई। मांग बढ़ने पर रैप मोटर इन वर्के को दो अन्य कंपनियों के साथ मिलाकर bmw की स्थापना की गई। कंपनी के पहले इंजन का नाम था bmw IEA। इसकी क्वालिटी जबरदस्त होने के कारण कंपनी को ऐसे कई इंजन बनाने का बड़ा ऑर्डर मिला। विश्व युद्ध खत्म होने के बाद इंजन की डिमांड तेजी से घटी। नतीजा, कंपनी को एयर इंजन बनाना बंद करना पड़ा। इसके बाद कंपनी ने खेतों में इस्तेमाल होने वाले पंप और ट्रैक्टर बनाने शुरू किए। एक दौर ऐसा भी आया जब कार बनाने पर रोक लगा दी गई। 1923 में कंपनी ने मोटरसाइकिल बनाने की शुरुआत की। पहली मोटरसाइकिल का नाम था आर थर्टी टू। इसके बाद कारों की दुनिया में एंट्री लेने के लिए bmw ने ऑटोमोबाइल्स बिगनिंग नाम की कंपनी को खरीदा और कारों का निर्माण शुरू किया। इस तरह कंपनी ने अपनी car bmw 315 तैयार की। 1939 में द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान उनकी फैक्ट्री पर बम गिरा और सोवियत संघ ने उनकी कई फैक्ट्रियाएं को अपने अधीन कर लिया। कार और मोटरसाइकिल बनाने पर रोक लगा दी गई। नतीजा, कंपनी ने किचन का सामान बनाने का फैसला किया। 1947 में कंपनी को वापस मोटरसाइकिल बनाने का अधिकार मिला। 1951 में कार बनाने पर लगे बैन को हटा दिया गया। कंपनी ने BMW 501 कार को लॉन्च किया, लेकिन यह इतनी महंगी कार थी कि कुछ खास फर्क नहीं पड़ा। नतीजा, कंपनी की आर्थिक स्थिति टू व्हीलर्स से ही होने वाली कमाई पर निर्भर थी। इसका समाधान ढूंढने के लिए कंपनी ने अपनी रणनीति बदलती और 1500 कारें एक साथ पेश की, उनकी कीमतों में बदलाव किए। नतीजा, डूबने की कगार पर पहुंच चुकी कंपनी को बड़ी राहत मिली। फिर bmw ने ब्रिटिश रोवर को खरीदा, लेकिन यह फायदे का सौदा नहीं रहा, इसलिए बाद में फोर्ड को इसे बेच दिया। इसके बाद कंपनी ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा और दुनिया की सफल ऑटोमोबाइल कंपनियों में शामिल हुई।